Jammu Kashmir के अरनिया सेक्टर में अंतर्राष्ट्रीय सीमा के पास सीमा सुरक्षा बल के जवानों ने आज सुबह करीब साढ़े चार बजे एक पाकिस्तानी ड्रोन को फायरिंग कर भगा दिया। जवानों ने उस समय गोलीबारी की जब ड्रोन अरनिया सेक्टर में अंतर्राष्ट्रीय सीमा पार करने की कोशिश कर रहा था। फायरिंग होते ही ड्रोन फौरन वापस लौट गया। सूत्रों ने बताया कि ड्रोन को इलाके की निगरानी करने के लिए भेजा गया था। जम्मू एयरफोर्स स्टेशन पर ड्रोन से किए गए हमले के पाँच दिनों के अंदर यह तीसरा मौका है जब पाकिस्तानी ड्रोन ने भारतीय सीमा में घुसने की कोशिश की है। एक वरिष्ठ अधिकारी ने बताया कि 27 जून को हुए हमले की साजिश पाकिस्तान में रची गई है, जिसके पीछे लश्कर-ए-तैयबा के सरगना हाफिज सईद और आईएसआई का हाथ है। एयरफोर्स स्टेशन पर हमले के अगले ही दिन जम्मू के कालूचक मिलिट्री स्टेशन के पास भी दो ड्रोन दिखे थे। सेना के जवानों ने जैसे ही फायरिंग की, वहां से भी ड्रोन भाग गए। कालूचक मिलिट्री स्टेशन के पास पहला ड्रोन रात ग्यारह बज के पैंतालीस मिनट पर और दूसरा ड्रोन रात बारह बज के चालीस मिनट पर देखा गया था। भारत के सैन्य अड्डे पर ड्रोन का इस्तेमाल कर यह पहला हमला था। जम्मू में वायुसेना स्टेशन पर हुए हमले की जांच एनआईए कर रही है। इस बीच भारत ने ड्रोन हमले से निपटने के लिए एक सिस्टम और टेक्नोलॉजी तलाश ली है। उच्च स्तरीय सूत्रों के मुताबिक जल्द ही जम्मू वायुसेना स्टेशन और आतंकवादी ड्रोन हमलों से निपटने के लिए एक मजबूत नीति होगी। पीएम मोदी ने मंगलवार को एक हाई लेवल मीटिंग की है, जिसमें विस्फोटकों से लैस इन ड्रोनों के आतंकी हमले से निपटने के लिए एक व्यापक ड्रोन नीति तैयार करने पर चर्चा हुई, ताकि भविष्य में आतंकी ड्रोन हमला न कर पाए। अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।